Hello everyone, welcome back to our channel. आज मैं आपके लिए लाई हूँ टेंथ क्लास हिस्ट्री का chapter print culture and modern world की most demanding video. Most demanding क्यों कह रही हूँ मैं? क्योंकि बच्चों की बहुत ही ज़्यादा डिमांड थी कि ma'am please important important questions की वीडियो बनाएँ ताकि हम उन क्वेश्चंस को करके ही अच्छे मार्क्स स्कोर कर लें। तो क्वेश्चन आ चुके हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है print revolution, very important question, exam में आपको देखने को मिलेगा, अच्छे से कर लेना कि प्रिंट रेवोल्यूशन को डिफाइन करें, ठीक है। उसके बाद why do some historian think that print culture created the basis for the French revolution. क्यों हिस्टोरियन जो इतिहासकार थे वो ऐसा क्यों सोचते थे कि प्रिंट कल्चर के कारण ही फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ये जो फिफ्टीन क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, सभी क्वेश्चंस ऑलमोस्ट पेपर में देखे गए हैं, अच्छे से कर लेना। <clears throat> Explain how the printing press in India shape the nature of the debate over religious and social reform movement in India. कि जो प्रिंटिंग प्रेस थी उन्होंने जो religious and social reform movement में जो डिबेट्स होती थी उनके नेचर को कैसे शेप किया, एक्सप्लेन करें, ठीक है। What are the ways in which the print press affect the lives of Indian women, very important question again. कि जो प्रिंटिंग प्रेस थी उन्होंने जो इंडियन वुमेन्स की जो लाइफ थी, भारत की जो नारियाँ थी यानी कि औरतें थी, उनकी ज़िंदगी पर क्या इफेक्ट डाला, एक्सप्लेन करें, ठीक है, किस तरीके से। तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, what are some what are some of the popular forms of printing which appeared in the eighteenth century Europe, ठीक है। ये फिफ्थ क्वेश्चन कि पॉपुलर प्रिंटिंग की पॉपुलर फॉर्म्स कौन सी थी जो हमें एटीन सेंचुरी को देखने को मिली यूरोप में, एक्सप्लेन करें। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा कि what is the reason why the production of hand written manuscript did not satisfy the reading public. Question number six very important कि जो हैंड रिटन मैन्युस्क्रिप्ट की जो प्रोडक्शन थी उन्हें जो रीडिंग पब्लिक थी उनको सेटिस्फाई क्यों नहीं किया, क्या रीज़न थी कि जो हैंड रिटन मैन्युस्क्रिप्ट की जो प्रोडक्शन हो रही थी वो रीडिंग पब्लिक यानी पढ़ने वाले जो लोग थे उनको सेटिस्फाई नहीं कर पा रही थी, ठीक है। Seventh question very very important, wood block print only came to Europe after twenty ninety five, give reason. मतलब बारह सौ पचानवे के बाद ही जो वुड ब्लॉक प्रिंट थी वो यूरोप में आई, इसका रीज़न बताएँ। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आउट ऑफ टेन एट एग्जाम्स में मैंने ये क्वेश्चन देखा है। रोमन कैथोलिक चर्च जो था उसने क्या किया कि जो इन प्रोहिबिशन थी books in the middle eighteenth century, keeping an index of prohibition, उसने क्या कर दिया कि बुक, कुछ बुक्स जो थी उन पर मनाही लगा दी थी मिड सिक्सटीन सेंचुरी में। एक्सप्लेन the reason, reason को एक्सप्लेन करें, ठीक है। उसके बाद ये क्वेश्चन तो आपको देखने में ही पता चल जाएगा कितना इंपॉर्टेंट है। Gandhi ji said the fight for Swaraj is a fight for liberty of speech, liberty of the press and the freedom of association. Gandhi ji ने क्या कहा था कि जो हम स्वराज के लिए लड़ रहे हैं वो एक्चुअली हम स्वराज किन चीज़ों के लिए लड़ रहे हैं, वो हम चाहते हैं कि हमें बातचीत करने की आज़ादी हो, हमें प्रेस यानी कि कुछ भी लिखने की आज़ादी मिले और हमें संगठन बनाने की आज़ादी मिले। गिव अ रीज़न, रीज़न से बताएं कि गांधी जी ने ऐसा क्यों कहा था। गुटनबर्ग प्रेस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जिसका वेरी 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 जितनी बार भी वेरी लगाए कम है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Explain Erasmus idea of printed books, ये भी उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना गुटनबर्ग प्रेस है। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये चार क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किसी भी हालत में छोड़िएगा मत, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, why did some people fear the effect of easy available printed books, choose one example from Europe and one from India. कि अब क्या हो गया था, जैसे ही प्रिंटिंग प्रेस का आविष्कार हुआ, इन्वेंटेड हुई प्रिंटिंग प्रेस, उसके बाद क्या हो गया, बुक्स जो थी वो अवेलेबल हर इंसान को अवेलेबल होने लगी। लेकिन पहले क्या था, बुक्स कॉस्टली होने की वजह से बहुत ही ज़्यादा जो अमीर वर्ग था वही इसको पढ़ पाता था, लेकिन अब ये आम लोगों को भी मिलना शुरू हो गई। लेकिन कुछ लोगों को ये डर था कि ये जो ईजी अवेलेबिलिटी है प्रिंटेड बुक्स की, ये अच्छी नहीं है, इसका इफेक्ट पड़ेगा लोगों पर। यूरोप और इंडिया में एग्जाम्पल्स के साथ इनको बताएं, ठीक है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। उसके बाद how explain how print culture assisted the growth of nationalism in India, very important question, ठीक है, कि Printed Culture जो था उसने जो इंडिया में नेशनलिज्म की ग्रोथ हुई उसको कैसे असिस्ट किया। असिस्ट का मतलब होता है हेल्प करनी, सहयोग देना, ठीक है। उसके बाद फिफ्टीन क्वेश्चन भी वेरी इंपॉर्टेंट कर लेना। आप बोलोगे मैम सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हाँ ऑब्वियसली जिन पे ज़्यादा फोकस कर रही हूँ वो तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ छोड़िएगा मत, बिकॉज ये वीडियो मैंने आपके लिए बनाई है ताकि आप अच्छे मार्क्स को स्कोर कर पाएँ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, explain any three factor responsible for the invention of new printing technique. किन्हीं तीन फैक्टर्स के बारे में बताएं जो रिस्पॉन्सिबल थे न्यू प्रिंटिंग टेक्निक के इन्वेंशन में, आविष्कार में, एक्सप्लेन करें। ये सभी वीडियोस की हिंदी एक्सप्लेनेशन मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ आपके बेनिफिट के लिए। मैंने पूरी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स आपकी टेंथ के एसएसटी की हिंदी में एक्सप्लेन की है। सभी वीडियो आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक करें, वहाँ पे सभी वीडियोस आपको मिल जाएंगी। इजी वे में मैंने समझाया है और आपको ऑब्वियसली समझ भी आएगा, तो आप वहाँ जाकर वीडियोस देख लें। और ये फिफ्टीन जो क्वेश्चन हैं सभी लेसन्स के आप कर लीजिएगा, डेफिनेटली आपके एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स आएंगे। Thank you.